दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Clover Finance के CLV coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 0.0396 पर ट्रेड कर रहा है। कल से अभी तक इसकी प्राइस में 60% का मूवमेंट देखने को मिला है और एक अच्छी स्टेबिलिटी इस लेवल पर मेंटेन की हुई है। अभी तक के लोवेस्ट एरिया पर जहां CLV coin trade कर रहा था उस लेवल से फाइनली इस कॉइन में भी मूवमेंट देखने को मिल रहा है। अभी इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे, कहां पर technically support and resistance levels है, किन लेवल्स पर आप नजरें बनाए रख सकते हैं, कंप्लीट एनालिसिस इस वीडियो में शेयर करेंगे। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहां पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries updated level signal share की जाएंगे और भी कई सारे benifits हैं। जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन करें। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और हमारे फ्री Telegram Channel के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 0.0396 पर अभी कॉइन ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है और नाइट के टाइम में अगर बात करें तो जहां ये कॉइन 2829 वाले लेवल पर ट्रेड कर रहा था, वहां से सिंगल कैंडल के अंदर 15 मिनट की कैंडल के अंदर एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला, जहां पर 46 वाला लेवल इस कॉइन ने हिट किया, वहां से वापस ड्रॉप और उसके बाद में सुबह से लेकर अभी तक अच्छी खासी फ्लक्चुएशन देखने को मिल रही है, जिसमें ये कॉइन प्रीवियस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। एक अच्छा वॉल्यूम यहाँ पर जनरेट हो रहा है और आप देखेंगे वापस से इसने 44 वाला लेवल हिट किया है। लेकिन अगर हम ओवरऑल इसके लेवल को कैलकुलेट करें तो यहाँ पर ये अभी तक के लोवेस्ट एरिया पर ट्रेड कर रहा था, जहाँ पर 2021 की अगर बात करें तो 2.48 का हाई बनाया था। उसके बाद में अगर रिसेंट की बात करें तो जहां पर स्टार्टिंग जनवरी और फरवरी 2024 में इस कॉइन ने 0.17 वाला लेवल हिट किया था, उस लेवल से भी ये कॉइन अच्छे खासे डंप के अंदर है। अभी तक कोई बहुत ज़्यादा रिकवरी नहीं हुई है, सिर्फ जो लोवेस्ट 24 वाला एरिया है उस लेवल से ज़रूर ये कॉइन 90% ऊपर ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं टेक्निकली, लेकिन एक लेवल ऐसा था जिस टाइम पर हमने इस कॉइन में 2023 के अगस्त मंथ में इन लोवेस्ट एरिया पर आपको एंट्री सजेस्ट की थी, जहां पर इसने 28 का लो बनाया था और 0.0313 और 30 ये दो लेवल की हमारी 23 अगस्त की एंट्री है और वहां से इस ब्रेकआउट को हमने ग्रैब करवाया था। यानी कि ओवरऑल देखिए अभी हम बुल मार्केट के अंदर हैं, बीटीसी ने अच्छा मूव किया है, तो हम आपको 2021 से लेकर जहां पर हमने 2021 का बुल मार्केट देखा, उसके बाद का हमने डंप देखा जहां पर 2022 में 3 से 4 बार मार्केट ने बड़े डंप लिए, बीटीसी का लोवेस्ट एरिया देखा, अल्ट्स का लोवेस्ट एरिया देखा और अल्ट्स अभी भी बहुत सारे अल्ट्स जो है वो लोवेस्ट एरिया पर है। लेकिन तब से लेकर अब तक हम आपको क्रिप्टो से रिलेटेड रेगुलर अपडेट शेयर कर रहे हैं। आपके लिए रेगुलर अपडेट लेकर आते हैं, कॉइन्स की सिग्नल सजेस्ट करते हैं और उनके जो भी लेवल्स है या फिर क्रिप्टो की जो न्यूज़ है, बिटकॉइन की जो अपडेट है वो लेकर आते हैं। तो कहीं ना कहीं हमने आपको अवेयर किया, कहीं ना कहीं ये विश्वास जगाया कि बीटीसी भले ही 15,000 16,000 के लोवेस्ट एरिया पर है, लेकिन कुछ चीज़ें, ये वाली चीज़ें ऐसा बता रही है, ये वाली चीज़ें ऐसा बता रही है, इस संस्था ने ये बोला है, ये कंट्री ऐसा कर रही है, सारी चीज़ें हम और बहुत सारे क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर्स जो हैं वो आपके लिए लेकर आए हैं। और आज आपने अगर बीटीसी पर इतने टाइम से ट्रस्ट किया हुआ है, क्रिप्टो पर ट्रस्ट किया हुआ दो साल तीन साल से, तो ये कहीं ना कहीं इस टाइप की जो इन्फ्लुएंसर है, मैं ही नहीं बहुत सारे ऐसे हैं, उनकी बदौलत है कि आप क्रिप्टो में बने हुए हैं और प्रॉफिट भी जनरेट कर रहे हैं। तो ये आपके लिए आपको थैंक्सफुल रहना चाहिए। और अगर आपके लिए हमारे वीडियोस प्रॉफिटेबल रहते हैं, हेल्पफुल रहते हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बता दिया करें। अभी यहाँ पर टेक्निकली बात कर लेते हैं, 0.040 पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। डेली में अगर बात करें तो डेली में इस कॉइन को थ्री थ्री वाला जो लेवल है वो रेजिस्टेंस लेवल है अभी भी, क्योंकि कल में इस कॉइन ने ट्राई ज़रूर किया था लेकिन उसको ब्रेक नहीं किया था, यानी कि उसके ऊपर डेली क्लोज नहीं किया था। आज अगर थ्री थ्री से ऊपर क्लोज कर लेता तो ये सपोर्ट बन जाएगा और ऊपर की तरफ फोर जीरो वाला इमीडिएट, इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल है। फोर जीरो को जैसे ही क्रॉस करता है तो उसको सपोर्ट बना लेगा। अगर आज ये इसको फोर जीरो को सपोर्ट बना लेता है, बहुत जल्दी ये कॉइन फाइव जीरो से लेके फाइव टू फाइव फाइव वाले इन लेवल्स को ट्राई करेगा। ये तो हो गई डेली की कहानी। अगर हम वीकली के चार्ट में चलें तो वीकली में इस कॉइन को थ्री जीरो वाला यहाँ पर सपोर्ट था, जिस लेवल को इसने यहाँ लूज कर दिया था और थ्री जीरो से नीचे प्राइस चली गई थी। अब यहाँ पर थ्री जीरो वाला जो लेवल है वो इसके लिए यहाँ रेजिस्टेंस लेवल है, क्योंकि थ्री जीरो से नीचे ही पिछले वीक की क्लोजिंग देखने को मिली है और इस वीक में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहेगी थ्री जीरो से ऊपर ही क्लोज करेगा, क्योंकि इस कैंडल में थ्री जीरो से ऊपर ट्रेड कर रहा है। दो दिन बाद वीकली क्लोजिंग होनी है, थ्री जीरो से ऊपर क्लोज कर लेता तो ये सपोर्ट बनाएगा और थ्री एट वाला इसके लिए रेजिस्टेंस रहेगा। अब थ्री एट से ऊपर क्लोज करता है तो थ्री एट को सपोर्ट बना लेगा। अब यहाँ पर हम क्विक टारगेट्स की बात कर ले तो देखिए ओवरऑल एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल रहा है और ये कॉइन वापस से फोर फाइव से लेके फोर एट फाइव जीरो को ट्राई करेगा ही, फोर सिक्स वाले लेवल को अभी ब्रेक कर देगा। फर्स्ट और क्विक टारगेट फोर फोर का रहेगा, जहां पर आपको सिक्सटी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है, जो क्विक प्रॉफिट जनरेट करने के पर्सपेक्टिव से एंट्री लिए हैं। <coughs> सॉरी, फोर फोर वाला उनके लिए टारगेट रहेगा, जहां पर आपको सिक्सटी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है। सेकंड टारगेट रहेगा फोर एट का, जहां पर बाकी फोर्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है। इस टाइप से सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में फोर फोर और फोर एट पर सेल करना है। जो शॉर्ट टर्म वाले हैं, जो थोड़ा सा वेट कर सकते हैं एटलीस्ट चार से छः वीक या वन मंथ से लेकर टू मंथ तक का, वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव थ्री का टारगेट रखेंगे, जहां पर आपको हंड्रेड परसेंट पार्ट सेल आउट करना है। इस टाइप से जो भी आपका पर्सपेक्टिव है उस बेसिस पर टारगेट लगा देने हैं। लॉन्ग टर्म में भी अगर आप यहाँ से होल्ड करते हैं तो एक लो कैप कॉइन है और यहाँ से देखिए आपको पता है कि सबसे ज़्यादा जो इनफ्लो है, मनी का इनफ्लो जो है, इन्वेस्टमेंट का जो इनफ्लो है, या फिर अगर हम किसी बड़ी न्यूज़ की बात करें जिससे रिलेटेड न्यूज़ निकल के आती है वो है बीटीसी, क्योंकि बीटीसी के बेस पर ही सभी जो कॉइन्स है वो मूव करते हैं। तो सबसे पहला इंपैक्ट बीटीसी पर होता है, भले वो डंप की बात करें या पंप की बात करें। पंप क्यों होता है? क्योंकि कॉइन्स जैसे अभी एल सल्वाडोर है, एल सल्वाडोर ने बीटीसी बाई किए। माइक्रो स्ट्रेटेजी अगर बात करें माइकल सेलर की तो उन्होंने बीटीसी बाई किए। भूटान गवर्नमेंट ने भी बीटीसी बाई किए थे और अभी यूएस गवर्नमेंट भी एक पॉलिसी लेकर आ रही है जिसमें कि वो पाँच साल तक बीटीसी बाई करेगी, उसके बाद में उसको जो है day by day, year by year sell करेंगे। तो जितनी भी पॉलिसी बनती है, भले किसी कंपनी की हो, बड़े इंस्टीट्यूशंस की हो या फिर किसी भी पर्टिकुलर कोई भी हो, वेल्स वगैरह हो, वो बीटीसी बाई करते हैं। तो पहला इनफ्लो बीटीसी में जाएगा, उसके बाद में फिर जो उससे छोटे जो टॉप टेन या टॉप फिफ्टी कॉइन्स है उन पर जाएगा, सोलाना, एथीरियम और जो भी कॉइन्स है, उसके बाद में लो कैप पर आएगा। तो लो कैप कॉइन जो है उनकी जो मार्केट कैप अब बहुत कम है, तो उनका डबल, ट्रिपल या टेन एक्स, फिफ्टी एक्स होना बहुत ही जल्दी पॉसिबल है। तो ऐसे कॉइन्स भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड करें, तो लॉन्ग टर्म में इस कॉइन को होल्ड करें। और अगर इस कॉइन में एंट्री नहीं ली है तो अभी भी कोई बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं है, हालांकि यहाँ बाई नहीं करना है, लेकिन थ्री जीरो के अराउंड आता है, थ्री टू थ्री जीरो वहाँ बाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, हमारी Premium Membership में एनरोल करें, वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level signal share किए जाएंगे और भी कई सारे benifits हैं। जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन करें। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और हमारे फ्री Telegram Channel के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.